Hello students, Mosby Nclex series चल रही है अपनी, सब्जेक्ट है साइकेट्री और आज है क्वेश्चन नंबर 96। इससे पहले के सारे क्वेश्चंस हम वीडियो बना चुके हैं, अगर आपने हाल ही में ज्वाइन किया है तो सारे वीडियो आप पहले देख लीजिए। शुरू करते हैं। एक क्लाइंट है जो सीजोफ्रेनिया का है और साइकोटिक के सिम्टम उस पर अभी आ रहे हैं। एक मेडिकेशन प्रेस्क्राइब की है डॉक्टर ने। क्लाइंट की जो पत्नी है, स्पाउस है, वो जानना चाहती है, वांट्स टू नो कि कौन सी ड्रग जो प्रेस्क्राइब की जाए वो मोस्ट हेल्पफुल होगी किस चीज़ के लिए, साइकोसिस को ट्रीट करने के लिए। नर्स ने शुड टेल क्लाइंट को ये बताया कि ये जो ड्रग है जो मोस्ट हेल्पफुल है, जो रिड्यूस करेगी साइकोटिक सिम्टम को। यानी कहने का मतलब इन चारों में से साइकोसिस को ठीक करने की ये दवा ये पूछ रहा है। ऑप्शंस बोल रहा हूँ, citalopram, benztropine mesylate, ziprasidone hydrochloride, acetaminophen with hydrochloride. आपका समय शुरू होता है अब। इजी क्वेश्चन है, आप आंसर बहुत आसानी से दे सकते हैं। शुरू करें। एसिटामिनोफेन कौन सी कैटेगरी की ड्रग है? ये तो एनाल्जेसिक है, तो एनाल्जेसिक का कोई रिलेशन है साइकोसिस से? नहीं। सीटालोप्राम, सीटालोप्राम या एसिटालोप्राम एक बहुत ही फेमस ड्रग है और कौन सी कैटेगरी में आती है? एसएसआरआई। और एसएसआरआई क्या होती है? एंटी डिप्रेसेंट। तो यहाँ पे बात हो रही है साइकोसिस की, तो ये है एंटी डिप्रेसेंट, तो ये भी आंसर नहीं है। बेंजोट्रोपिन, बेंजोट्रोपिन लास्ट वाले वीडियो में इस क्लास में ये आ चुका है। बेंजोट्रोपिन थी और एक बाईपेरिडिन हाइड्रोक्लोराइड थी, और वहां मैंने बताया था कि कौन सी ड्रग है, एंटी पार्किंसोनियन या फिर एंटी कोलिनर्जिक, एंटी पार्किंसोनियन या फिर एंटी कोलिनर्जिक। तो ये किसका इलाज करती हैं? एंटी साइकोटिक ड्रग से होने वाले साइड इफेक्ट यानी ईपीएस का इलाज में ये यूज की जाती हैं। अब जो बची जिप्रासिडोन, जिप्रासिडोन, रिस्पेरिडोन, ये सब कौन सी ड्रग हैं? ये हैं एंटी साइकोटिक ड्रग एटिपिकल। तो राइट आंसर क्या हुआ? जिस एंटी साइकोटिक है ये, एंटी साइकोटिक। तो एंटी साइकोटिक का रिलेशन सीधे किससे? डायरेक्टली साइकोसिस से। तो राइट आंसर क्या हुआ? सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए शुरू करते हैं। 97 question number. Psychotic client is receiving olanzapine. When administering this drug, it is important that the nurse understand that this medication can be given only intramuscularly, require a special tyramine free diet, should be taken on an empty stomach, will dissolve instantly after placement in the mouth.
ऑप्शंस आपके सामने हैं, सोचिए आराम से, जल्दबाजी ना करें और एक दूसरे को देखकर आंसर नहीं देने हैं। जो भी आपको लग रहा है वो आंसर आपको लगाना है समझने के बाद। स्टार्ट। शुरू करते हैं। सबसे पहले फोकस करें, साइकोटिक क्लाइंट है, कौन सी ड्रग है? ओलंजापाइन। और इस ड्रग को देते समय क्या चीज़ नर्स को अंडरस्टैंड करनी है, अपने ध्यान में क्या रखना है इससे रिलेटेड। सबसे पहले ये हटा देते हैं, छः सात बार से भी ज़्यादा बार आ चुका है। टायरामिन फ्री डाइट, साइकोसिस से कोई लेना देना नहीं है। कौन सी ड्रग के लिए? एम ए ओ आई के लिए कई बार आ चुका है, तो ये हटा देते हैं, इसका कोई रिलेशन इससे नहीं है। Should be taken on an empty stomach, ऐसी कोई नेसेसरी है कि खाली पेट ही ली जाए ओलंजापाइन? ऐसा तो कहीं को सुना नहीं है, तो खाली पेट से भी कोई रिलेशन इसका नहीं है। अब बचे दो, can be given only intramuscularly, ध्यान दें ओनली वर्ड नेगेटिव वर्ड है, जहां भी आ जाए वो आंसर नहीं होता है। दूसरी बात, इंट्रामस्कुलरली नहीं, ओलंजापाइन ओरली, ओनली ओरली, केवल ओरली ही दी जाती है। दोबारा बोल रहा हूँ, olanzapine can be given only orally, not intramuscularly. Right answer is D. आज हमने एक नई बात सीखी है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। हमने एक बात सीखी है, ओलंजापाइन ओरली दी जाती है और इंस्टेंटली डिसॉल्व हो जाती है। जैसे ही ये म्यूकस के संपर्क में आती है माउथ में, तो डिसइंटीग्रेटेड होकर ये डिसॉल्व हो जाती है इंस्टेंटली। ओलंजापाइन के बारे में ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट थी बात। आंसर है D. Next question, question number 98, Mosby के पैटर्न का ही ये क्वेश्चन है। सबसे पहले तो फोकस कर लें, सेलेक्ट ऑल दैट अप्लाई, यानी एक से ज़्यादा आंसर्स पर हमें टिक करना है। Anti psychotic drug can cause EPS, which responses should the nurse document as indicating pseudo parkinsonism. समझ गए होंगे आप। समय शुरू होता है अब। एक से ज़्यादा आंसर सेलेक्ट करना है, like A B C, like B C D, कौन कौन से इनमें से आंसर हैं वो आपको ऑप्शन में बताना है जल्दी से।
शुरू कर रहे हैं, आंसर आप अभी भी दे सकते हैं। एंटीसाइकोटिक ड्रग से कौन से साइड इफेक्ट होते हैं? EPS, extra pyramidal side effect या सिम्टम्स, जिसमें कौन सा आता है? स्यूडो पार्किंसोनिज्म, पार्किंसोनिज्म होने जैसे लक्षण। तो कौन कौन से हैं जो पार्किंसोनिज्म को सपोर्ट कर रहे हैं फीचर्स, उन पे टिक लगाना है। रिजिडिटी ऑफ मसल्स होता है क्या? यस और नो? यस। तो रिजिडिटी ऑफ मसल्स पार्किंसनिज्म में हो जाता है। ट्रेमर्स आते हैं पार्किंसनिज्म में? बिल्कुल यस, तो ट्रेमर्स भी आते हैं। क्या माइड्रिएसिस, माइड्रिएसिस वर्ड पहले भी आ चुका है लास्ट वीडियो में, तो डायलेटेड प्यूपिल जैसा कुछ नहीं होता है? No. Photophobia? No. Bradykinesia? Yes. Muscle weakness या स्टिफनेस, मसल में मसल टोन जो है स्लो हो जाती है, रिजिड हो जाती है। ब्रेडिकाइनेजिया, ब्रेडी वर्ड वैसे भी जैसे टैकीकार्डिया, ब्रेडिकार्डिया आपने सुना होगा, तो बिल्कुल वहीं से ब्रेडी यानी स्लो और काइनेसिस यानी मूवमेंट, क्योंकि मसल रिजि-, मसल रिजिडिटी इतनी बढ़ गई है कि मूवमेंट में उसको तकलीफ हो रही है, सफलिंग गेट एक फीचर होता है उससे रिलेटेड है। तो ब्रेडिकाइनेजिया यानी ई, यानी राइट आंसर हुआ इसका ए, बी एंड ई। आज के वीडियो में इतना ही, जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day and good luck.